पाकिस्तान की जेल से रिहा होकर भारत लौटे शमसुद्दीन से मिलने को उनके परिवार वाले तैयारी में जुट गए हैं। 28 साल बाद उनकी भाई से मुलाकात होगी। बताया कि उन्हें नहीं पता था कि भाई पाकिस्तान से अमृतसर पहुंचकर क्वारंटीन है। मीडिया से जानकारी मिलने पर उनकी आंखें हो गई है नम। कंघी मोहल निवासी शमसुद्दीन के भाई फहीमुद्दीन ने बताया कि 28 साल बाद वह अपने भाई को देख पाएंगे, भाई को अपने साथ ही रखेंगे। बताया कि भाई शमसुद्दीन वर्ष उन्नीस सौ बयानवे में पाकिस्तान घूमने गए थे, इसके बाद वापस ही नहीं लौटे। बाद में उनकी बीवी भी पाकिस्तान चली गई। हालांकि दोनों के बीच तलाक होने पर भाभी वापस आ गई। शमसुद्दीन पाकिस्तान में रहकर काम धंधे में लग गए। इस बीच उनके फोन पर घर वालों से बात भी होती रही। वह घर वापस आना चाहते थे, इसके लिए कोशिश भी करते रहे। इस बीच उन पर भारतीय जासूस होने का आरोप लगाकर जेल में बंद कर दिया गया था। शमसुद्दीन 30 साल की उम्र में पाकिस्तान चले गए थे। अब उनकी उम्र 58 साल है। 12 साल से उनका परिवार से कोई संपर्क नहीं था। कानपुर के कंघी मोहल निवासी उनके भाई फहीमुद्दीन ने बताया कि मोहल्ले में रहने वाले सादुल्लाह की बेटी की शादी पाकिस्तान में हुई थी। सादुल्लाह के बेटी और दामाद पाकिस्तान से कंघी मोहाल आए थे। शमसुद्दीन का उनके घर आना जाना था। उसी समय घूमने को लेकर उनके साथ वह गए थे। पहले बात होती थी, लेकिन बाद में पता चला कि उन्होंने पाकिस्तान की नागरिकता ले ली है। अचानक बातचीत बंद हो गई, तब उनके जेल जाने की जानकारी हुई। शमसुद्दीन कानपुर में जूते का अपर बनाने के कारीगर थे। बांस मंडी स्थित फैक्ट्री में काम करते थे। पाकिस्तान पहुंचने पर पहले उन्होंने चूड़ी की दुकान पर काम किया, उसके बाद ठेला लगाकर चप्पल बेचने लगे। वह वापस आना चाहते थे, लेकिन तभी भारतीय जासूस होने के आरोप से जेल में बंद हो गए। शमसुद्दीन 4 भाइयों और 2 बहनों में सबसे बड़े हैं। फहीमुद्दीन के साथ ही नसीरुद्दीन व चांद बाबू भी उनके भाई हैं। शाहीन और चंदा बहनें हैं। उनके पाकिस्तान जाते समय से सभी छोटे थे। शमसुद्दीन जहां रहते थे वहीं अब भी रहते हैं। उनके 3 बच्चों में 2 बेटियों की शादी हो चुकी है और एक बेटा भी है। वहीं आपको बता दें कि जब इनके भाई को इनके बारे में जानकारी हुई कि पाकिस्तान से इनको रिहा कर दिया गया है, अब वह अमृतसर में एक हॉस्पिटल में क्वारंटीन है, जहां उनका इलाज चल रहा है। जल्द ही अब वहां से अपने घर कानपुर वापस आ जाएंगे। तब से परिवार में खुशी का माहौल है। वो उनके भाई ने भारत सरकार और यूपी सरकार को तहे दिल से शुक्रिया किया। वहीं इस मामले में सीओ सीसामऊ से बात कर गई तो उन्होंने बताया कि हम लोग परिवार के साथ हैं, उनको जैसी मदद चाहिए होगी हम लोग सदैव उनके लिए मदद के लिए तत्पर रहेंगे।
क्या नब्बे इक्यानवे के टाइम जो है वो यहाँ से गए थे, क्योंकि ये हम लोग से लड़ झगड़ के वो अलग रहते थे और उसके बाद कब वो चले गए हम लोग को पता भी नहीं चला है। उनके जाने के ही कुछ दिनों के बाद हम लोग को मालूम हुआ था कि वो पाकिस्तान चले गए।
हमारे यहाँ थाना बजरिया में मन्नापुरवा का शमसुद्दीन नामक व्यक्ति रहने वाले थे, जो कि पाकिस्तान में गिरफ्तार हुए थे और छूट करके वो अमृतसर आ गए हैं। जैसा कि विशेष सूत्रों से जानकारी हो रही है, मीडिया के माध्यम से भी जानकारी प्राप्त हुई है। उनके परिवार वाले ही मन्नापुरवा बजरिया से अब उनसे संपर्क कर रहे हैं और हम लोगों का जहाँ भी उनके साथ सहयोग की ज़रूरत होगी, हम लोग उनको सहयोग करने के लिए तत्पर हैं और जैसा भी वो बताएंगे हम लोग उनके साथ हमेशा के लिए अपने सद्भावना के साथ उनके साथ जुड़े हुए हैं।